आदाब नाजरीन, मैं अकोला महाराष्ट्र से डॉक्टर रेहान खान। आज हम शनाख्त करेंगे गुले धावा की। Dhatki इसका संस्कृत नाम है, धायटी इस नाम से मराठी में जाना जाता है, धावा या गुले धावा करके फारसी में इसका नाम है और आम नाम भी धाए या धाए के फूल इस नाम से लोग जानते हैं। Woodfordia fruticosa या Woodfordia फ्लोरीबंडा इसका लैटिन नेम है। इसका मिजाज जो है वो सर्द व खुश्क है और इसीलिए ये एक जो मशहूर है वो इस मकसद से मशहूर है कि ये प्रिजर्वेटिव के तौर पर ज़माने कदीम से हिंदुस्तान में इस्तेमाल किया जाता रहा है। ख़ासतौर से आयुर्वेद में एक नज़रिया है जिसके तहत फर्मेंटेशन किया जाता है और फर्मेंटेशन करके अद्विया को महफूज करते हैं, जिसे आसव और अरिष्ट कहते हैं आयुर्वेद की ज़ुबान में। तो वहाँ पर फर्मेंटेशन ट्रिगर करने के लिए या यूँ कहिए कि इसका इस्तेमाल इस इसलिए भी किया जाता है कि वो महफूज हो जाए। तो फर्मेंटेशन के लिए, फर्मेंटेशन ट्रिगर करने के लिए और दवाओं की हिफाजत के लिए, उस माए की हिफाजत के लिए, उस आसव और अरिष्ट की हिफाजत के लिए इन धाए के फूलों का इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके अफ़ाल व ख़वास समझ लीजिए। ये ज़बरदस्त किस्म का जहरों का तिरियाक माना जाता है। ख़ास तौर से जो क्रिएट सांप होता है उसके कांटे का एंटीडोट इसे हमारे यहाँ दक्कन में इस्तेमाल किया जाता है। उसमें करते ही वो लोग ये हैं कि इसके पत्तों का रस जो है वो जिस्म पे लगाते भी हैं, पिलाते भी हैं, नाक में भी टपकाते हैं। तो इस तरह उसका इलाज किया जाता है। बहरहाल हालांकि आजकल तो एडवांस ज़माना है, लिहाजा ये एक पुराना तरीक़ा हो गया क्रेट सांप को ट्रीट करने का, उसका एंटीडोट इस्तेमाल करने का। ज़बरदस्त किस्म का हाबिसुद्दम है, काबिज़ है ये फूल और ज़ख्मों का इंदमाल करता है ये। तो ये इसके अफ़ाल व ख़वास हो गए। अब इसके नुस्खा जात समझ लीजिए, लेकिन उससे पहले इसका जो ज़ुल्खासा है वो एक टोटका है। असल में लोग ये करते हैं, कबायली लोग ये करते हैं और ये किताबों में भी लिखा गया है कि जो सफरावी बुखार होते हैं उनको उतारने के लिए इसका जो पत्तों का रस होता है, जो अर्क होता है, वो कुचल कर निकाल कर फिर उसको जो तालू होता है उस पर लगाया जाता है और मुंह में मरीज़ के अंदर जो है वो सरसों का तेल या तिल का तेल दिया जाता है। अब तिल का तेल होता यूँ है कि सफरावी बुखार में वो तिल का तेल जो है वो जर्द हो जाता है, पीला हो जाता है, फिर उसको मरीज़ को मुंह से कै करने के लिए या फेंक देने के लिए कहते हैं। फिर उसके बाद दोबारा तिल का तेल मुंह में रखने के लिए दिया जाता है और इस तरह दो से तीन बार करने पर फिर वो तेल जो है वो पीला आना या जर्दी माइल आना बंद हो जाता है और आखिर में सफरावी बुखार से निजात मिल जाती है। इस किस्म से इसका एक टोटका था।
अब इसके नुस्खा जात नोट कीजिए। पहला नुस्खा जो कि है ज़ख्मों के इंदमाल के लिए, इसमें करना यह है कि इसके फूलों को सुखाकर फिर उनका सुफूफ बनाकर सीधे ही बुरक देना है ज़ख्मों पर। ये एक इसका नुस्खा हो गया। अगला नुस्खा जो कि सबसे अहम है इसके ताल्लुक से, चूँकि ये हाबिसुद्दम है, काबिज़ है, लिहाजा खूनी इसहाल, खूनी पेचिश, खूनी बवासीर पर यह नुस्खा जो है इस्तेमाल किया जाता है। इसके अज्जा नोट कीजिए। गुले धावा लेना है, इसमें मोचरस लेना है, जंजबील लेना है, सात कुफी लेना है और बेलगिरी लेना है। इस तरह ये अज्जा हम वज़न मिकदार में लेकर उनका सुफूफ बनाकर फिर उसका जोशांदा दिया जाना चाहिए खूनी इसहाल, खूनी पेचिश या हाबिसुद्दम के तौर पर या खूनी बवासीर में। अगला इसका नुस्खा नोट कीजिए जो कि है सिलानुर रहम के लिए या जिसे हम कहेंगे ल्यूकोरिया और मिनोरेजिया के लिए। इसमें करना यह है कि गुले धावा लेना है सुफूफ, उसमें मज़ीद मिलाना है मोचरस, लोद्र पठानी, लाख और राल सफ़ेद। ये अज्जा हम वज़न मिकदार में लेके फ़र्ज़ कीजिए अगर आपने ये तमाम अज्जा दस दस ग्राम लिए तो इन तमाम के हम वज़न मिकदार में इसमें मिश्री मिलाना है। इस तरह फिर एक मुरक्कब तैयार करना है, एक मुरक्कब सुफूफ तैयार करना है और वो सुफूफ मरीज़ा को दिया जाना चाहिए तकरीबन पाँच ग्राम की मिकदार में सुबह व शाम। तो ये सिलानुर रहम के लिए ये नुस्खा था। हालांकि इसके इस्तेमालात हम चूँकि ये हाबिसुद्दम है, हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से भी कर सकते हैं। जैसे मिनोरेजिया में हम ये कर सकते हैं कि इसमें लोद्र पठानी, अशोक और गुले धावा, ये तीनों मिलाकर इनका जोशांदा भी दिया जा सकता है। तो बहुत सारे नुस्खा जात जो हाबिसुद्दम के हैं, चूँकि ये आला दर्जे का हाबिस व काबिज़ है, लिहाजा इसका इस्तेमाल ज़रूर किया जाना चाहिए। एक जुमले में अगर इसको याद रखना है तो फिर एक तो हाबिसुद्दम, हाबिस व काबिज़ के तौर पर इसे याद रखिएगा, और जो के प्रिजर्वेटिव के तौर पर अद्विया में इस्तेमाल किया जाता है उस नज़रिए से भी आप इसको अव्वल नंबर दे सकते हैं। तो बहरहाल अब आप हज़रात इसकी शनाख्त कीजिए।
मुशाहिदा कीजिए इस गुले धावा की झाड़ी का। जी हाँ, ये एक झाड़ी नुमा दरख्त होता है, तकरीबन पाँच से बारह फीट उसकी ऊंचाई होती है और ये हमारे यहाँ नदियों में या फिर कहिए कि पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है। तो ये देखिए, ये जो दरख्त है ये नदी के में है और पहाड़ी इलाके में। ये देखिए कुछ इस किस्म की ये पहाड़ी इलाके की नदी है जो कि फिलहाल फरवरी के मौसम में सूख गई है। तो ये देखिए इसको अभी फूल आए हैं और ये फूल, ये करीब से देखिए इसके पत्ते, फूल और बाकी के हिस्से। ये गुले धावा का पौधा या दरख्त कहिए इसे, छोटा दरख्त होता है ये। फिलहाल फरवरी का मौसम है, फरवरी का महीना है और ये इस हालत में है। इसके जो पत्ते होते हैं वो तकरीबन ये देखिए अनार के पत्तों की तरह इसके पत्ते होते हैं और इसके जो फूल होते हैं इनकी जसामत का अंदाज़ा आप मेरे हाथ की जसामत से लगा सकते हैं। छोटे तकरीबन एक इंच के आसपास ये फूल होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये देखिए इन्हीं फूलों का दवा इस्तेमाल किया जाता है। ये फूल, ये देखिए ये इसकी मार्च महीने की हालत है जब ये धूप से सूख गए हैं और इसके फल बनने लगे हैं। तो ये देखिए गौर से आपको, ये देखिए ये इसका फल जो कि मोटे जौ की तरह होता है और उसके अंदर इसका बीज है निकलता है जो कि चमकदार होता है। तो ये देखिए गौर करने पर आपको एक अंदर बीज भी नजर आएगा। और ये इसके पत्ते जो कि अनार के पत्तों की तरह होते हैं और ये भी जहरों के तिरियाक के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये देखिए अनार के पत्तों की तरह गुले दावा के पत्ते और ये इसके पत्ते पुश्त की जानिब से कुछ इस किस्म से नजर आते हैं। तो फिलहाल मार्च के महीने में ये इसकी हालत है। तो ये देखिए गुले धावा के पौधे की पूरी मालूमात। उम्मीद करता हूँ आपने इसका बगौर मुशाहिदा कर लिया होगा। खुदा हाफिज।